तो फ्रेंड्स, अगर आपने USA का TikTok अकाउंट बना लिया है और आप चाहते हैं कि उसके ऊपर कम व्यूज़ पे ज़्यादा पैसे बनाएं, तो आज की इस वीडियो में आपको कॉपी पेस्ट का एक ऐसा मेथड बताने वाला हूं जिसको आपने यूज़ करना है और आप इजीली USA को टारगेट करके TikTok से बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि रिसेंटली वीडियो में मैंने आपको फ्री में बताया हुआ था कि आपने TikTok का अकाउंट कैसे बनाना है जो कि USA बेस का है, अमेरिकन बेस का है। तो उसी को यूज़ करते हुए आज हम कॉपी पेस्ट करेंगे जहाँ पे हमें अनलिमिटेड फॉलोअर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे और यही नहीं, उसके ऊपर जो भी व्यूज आएंगे वो हमारे प्रीमियम कंट्री के आएंगे और उसी कंटेंट के हिसाब से आएंगे। और ये बात तो 100% लिख लें कि आपका वो कंटेंट 100% वायरल होगा क्योंकि कंटेंट ही कुछ ऐसा है। तो अगर आप भी कॉपी पेस्ट करके TikTok से पैसे कमाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको आपने एक लाइक जरूर करना है, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब आपने कर लेना है। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपने इस तरह का अकाउंट बनाना है जिसके ऊपर आपको मोनेटाइजेशन का क्राइटेरिया शो हो रहा हो। तो बहुत ही आसान तरीका है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दे दूंगा और उसी के अंदर ही एक फ्री सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ है, आप उसको यूज़ करके बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इस तरह का मतलब अकाउंट बना सकते हो जिस तरह का आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। यहाँ पे ये देखिए मोनेटाइजेशन का ऑप्शन आ रहा है, मैं इसको ओपन करके भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आप लोग भी इस तरह का अकाउंट बना के इसके ऊपर काम कर सकें। तो यहाँ पर ये देखें, मैं आपके सामने क्रिएटिव बीटा प्रोग्राम का जो मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया ना वो शो करवा रहा हूँ। तो वो तभी होगा जब आप उस तरह का अकाउंट बनाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, सबसे पहले आपने वो वीडियो देख लेनी है और अपना अकाउंट बना लेना है। अब अकाउंट बनाने के बाद इसके ऊपर आपने वर्क कैसे करना है कॉपीराइट कंटेंट पे, जो कि मैं आज आपको बताने वाला हूँ। और मैं 100% गारंटी देता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ एक वीक के अंदर अंदर आपका अकाउंट भी वायरल होगा और आप इससे मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया भी कंप्लीट कर सकेंगे। तो अब काम कैसे स्टार्ट करना है, सबसे पहले आपने अपना यूट्यूब ओपन कर लेना है। यूट्यूब ओपन करने के बाद अब आपने यहाँ पे मूवीज़ को सर्च करना है। अब मूवीज़ आपने हर कोई मूवीज़ नहीं ले सकते, आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे मूवी ट्रेलर पे काम करना है। अब ट्रेलर यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि लेटेस्ट मूवी ट्रेलर। आप चाहें तो हिंदी मूवीज़ पे काम कर सकते हैं, आप चाहें तो इंडियन या कोई और मूवीज़ पे यानी कि हॉलीवुड मूवीज़ पे भी काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब यहाँ पे जो सबसे ट्रेंडिंग पे जा रही है ना, मैं यहाँ पे उसका फिल्टर लगा लूँगा। अब फिल्टर में आपने दो फिल्टर लगाने हैं। सबसे पहले आपने नीचे आना है, नीचे आने के बाद अंडर फोर मिनट वाला एक फिल्टर लगाना है और उसके बाद दिस वीक वाला लगाना है। इससे ये होगा कि आपके पास लेटेस्ट मूवीज़ के ट्रेलर आएंगे, आपके पास ओल्ड मूवीज़ के ट्रेलर नहीं आएंगे। तो यहाँ पे ये देख लें, ये एक मतलब द किंगडम ऑफ प्लेनेट वाली बहुत ही वायरल जा रही है, तकरीबन 20-20 मिलियन पे अभी इसके यूट्यूब पे व्यूज़ हो चुके हैं। तो आपने क्या करना है, एक दिन में मतलब इसके इतने सारे व्यूज़ कैसे आ सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि इस मूवी में पोटेंशियल है। चूँकि ये मूवी पहले ही रिलीज़ हो चुकी है, इसके पहले पार्ट आ चुके हैं, तो इसलिए ये वायरल जाएगी। तो आपने सिंपल क्या करना है, इसको आपने इसका लिंक कॉपी करके गूगल से आपने ईजिली इसको डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने का तरीका बहुत आसान है, मैं यहाँ पे नहीं शो करवा सकता, यूट्यूब की कम्युनिटी के अगेंस्ट है। आपने इसको डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल में। डाउनलोड करने के बाद आप दूसरी मूवीज़ को भी मतलब यूज़ कर सकते हो, जो इंडिया की यहाँ पे ये देखें, ये टाइगर मूवी चल रही है, एक दिन में इसके 20 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे और भी मूवीज़ आप चेक कर सकते हैं, हॉलीवुड की तीन दिन में 18 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं।
इसी तरह आपने मूवीज़ को डाउनलोड कर लेना है जो आपको अच्छी लगे। अब उसके बाद आपने इसको कैप कट में ले आना है। मैं यहाँ पे आपके सामने कैप कट शो करवा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने इसका जो स्टार्ट वाला फालतू पार्ट है ना, आपने उसको ऐसे कट करके डिलीट कर देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपको नीचे एक रेशो का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने उस रेशो के ऑप्शन पर क्लिक करके इसका फ्रेम सेट करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो TikTok का फ्रेम आपके सामने सेकंड पे आ रहा है, आपने उसको सिलेक्ट कर लेना कुछ इस तरह से। तो जैसे ही आप उसको सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपने अपनी वीडियो पे क्लिक करना है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक एडिट का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आपने एडिट पे क्लिक करना है। उसके बाद क्रॉप का ऑप्शन आ रहा है, आपने क्रॉप पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने कुछ इस तरह से TikTok वाले फ्रेम में इसको क्रॉप कर लेना, ऑटो पे हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ से इसको पकड़ के यहाँ पे आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करके पूरे फ्रेम पे एडजस्ट कर देना है। तो इससे आपकी मूवीज़ का फ्रेम बिल्कुल सेंटर में आएगा और उससे के बाद आपकी जो मूवीज़ TikTok पे आप डालेंगे तो बिल्कुल आपको वो सारे जो करैक्टर होंगे वो बिल्कुल आसानी से नजर आएंगे। उसके बाद इसकी वीडियो की स्पीड वन बाय वन कर देनी है। नीचे आपको स्पीड का ऑप्शन नजर आ रहा है। स्पीड का ऑप्शन नजर आने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने सिंपल इसके ऊपर अगर कोई वीडियो इफेक्ट लगाना चाहें आप अपनी मर्जी से लगा सकते हैं, वरना ये वीडियो ये एडिटिंग बहुत अच्छी है। इससे आपके मतलब TikTok अकाउंट से कोई वायलेशन नहीं होगी, आपकी वीडियो भी वायरल होगी। लास्ट में यही वीडियो मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि ये वायरल जाने वाली है। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे फिल्टर मिल जाएंगे, अगर आप लगाना चाहें तो लगा लें, वरना कोई ज़रूरी नहीं है वो वाला फिल्टर। अब ये हमारी पहली एडिटिंग कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन इसका जो सेकंड जो मैं आपको मेथड बताने वाला हूँ वो प्रो एडिटिंग है और हर बंदा ही वो कर रहा है। अब फॉर एग्जांपल आपका फ्रेम सेट नहीं आ रहा तो आप यहाँ से इसको दोबारा री एडजस्ट कर सकते हैं। एडिट पे जाएँ, क्रॉप पे जाएँ और उसके बाद यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऐसे करके फुल कर दें। तो ये देखिए मैंने इसको और अच्छी तरह से एडजस्ट कर दिया। आपने मजीद इसके ऊपर एक दो दिन वर्क करना है और मजीद इससे अच्छी एडिटिंग करके इसको अच्छी तरह से एडिट कर लेना है। लेकिन मेथड आपने सेम यही यूज़ करना है, एक आपने फ्रेम चेंज करना है, दूसरा आपने इसकी स्पीड चेंज करनी है। तो ये देखें हमारी कितनी अच्छी मूवीज़ बन गई है। अब जो लास्ट में इसका पार्ट आ रहा है फालतू वाला, आपने वो भी डिलीट कर देना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये ट्रेलर एंड हो रहा है ना, तो ये जो नंबर वगैरह मूवीज़ का टाइटल वगैरह आ रहा है, आपने इसको भी रिमूव कर देना है। ये देखिए मैं इसको भी कट करके इसको डिलीट कर देता हूँ। तो अब हमारा पहला मतलब जो फ्रेम है, पहला जो हमारा एडिटिंग है ना, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। आपने इसको अच्छे वीडियो में अच्छी क्वालिटी में ऊपर सेव कर लेना है। कैपकट में बहुत अच्छी क्वालिटी आती है, तो इस तरीके से आपने इसको सेव कर लेना है। अब सेव करने का ये पहला मेथड मैंने आपको बता दिया। अब दूसरा और प्रो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ जिसके ऊपर सारे बंदे काम कर रहे हैं और ऑलरेडी TikTok पे आप ऐसी वीडियोस देख चुके हैं। तो जैसे ये हमारी सेव हो जाती है, मैं आपको दूसरा मतलब यहाँ पे एडिट करके दिखाता हूँ। तो सिंपल मैं क्या करूँगा, मैं अपना दूसरा जो फ्रेम है या सॉरी दूसरी वीडियो है उसको एडिट करने के लिए कैपकट में दोबारा ले आऊँगा। तो यहाँ पे हमने दोबारा उस वीडियो को लिया है, यहाँ पे इसका फालतू पार्ट हमने कट करके डिलीट कर देना है और उसके बाद हमने क्या करना है, सिंपल आपने क्या करना है, रेशो पे क्लिक करना है। ठीक है, रेशो पे क्लिक करने के बाद आपने इसका फ्रेम थोड़ा सा सेट करना है। फ्रेम कैसे सेट करना है मैं अभी आपको बता देता हूँ। आपने सोलह बाई नाइन का फ्रेम सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपने क्या करना है, आपने इसको थोड़ा सा जूम करना है। ठीक है, जैसे कि अभी मैं आपके सामने कर रहा हूँ, थोड़ा सा आपने इस तरह इसको जूम कर देना है।
जूम करने के बाद अब आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल सेंटर में रखना है, ना नीचे ना ऊपर, बिल्कुल सेंटर में आप इसको रखेंगे तो देखने वाले को बहुत अच्छा लगेगा और एंगेजमेंट अच्छी आएगी। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने सिंपल यहाँ पे इसका मतलब टाइटल देख लेना है जो इस मूवी का है, जो भी आपने उठाई होगी आपने वही यहाँ पे लिख लेना है। यहाँ पे ये देखें, मैं the kingdom planet of the movies ऐसे करके इस मूवीज़ का नाम है, तो मैं यहाँ पे वो टेक्स्ट की सूरत में लिख लूँगा। अब टेक्स्ट आपने लिखने के बाद इसको एडजस्ट करना है, डायरेक्ट आपने इसको ऐसे नहीं छोड़ देना, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखें, मैं थोड़ा सा इसको मतलब ना इसको लिखने के बाद ना इसको ऐसे ओके करूँगा। ओके करने के बाद यहाँ पे ऊपर ले जाऊँगा। अब जैसे ही मैं इसको ऊपर लेके गया हूँ ना, तो इसको मैंने अच्छे से एडजस्ट करना है। एडजस्ट करते वक्त आपने दो तीन टेक्स्ट भी ऐड करना है, वो आपके सामने मैं कर देता हूँ। आपने सेम यही मेथड फॉलो करना है। अब ये टेक्स्ट हमने पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद आपने इसको सारे मतलब जो ट्रैक है ना, आपने उसके ऊपर फिट कर देना है, ठीक है। सारे ट्रैक के ऊपर ना ये टेक्स्ट को फिट कर देना है। उसके बाद एक और टेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपने लिख देना है पार्ट वन। अब पार्ट वन लिखने से क्या होगा, जिस बंदे ने आपका ये पार्ट देखा होगा वो आपके सेकंड पार्ट को देखने के लिए आपको फॉलो ज़रूर करेगा। तो इस तरीके से आपने पार्ट वन का एक और टेक्स्ट ऐड करना और ऐड करने के बाद आपने क्या करना, आपने इसको भी पूरी वीडियो पे ऐसे ड्रैग करके ना इसको फिट कर देना है। अब उसके बाद आपने एक टेक्स्ट और ऐड करना है जिसके ऊपर आपने लिखना है कि फॉलो फॉर मोर वीडियोज़ या फॉलो फॉर मतलब फुल मूवीज़। आपने कुछ इस तरह से ना एक अच्छा सा टाइटल और ऐड कर देना जो कि आपकी वीडियो के ऊपर ही शो हो रहा होगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, जो आप अपनी मर्ज़ी से भी लिख लेते हैं, वैसे मुझे जो बेस्ट लगता है मैं यही लिखूंगा, follow me for full videos, क्योंकि फुल मूवीज़ देखने के लिए सारे बंदे बेताब होंगे। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे वो लिखने के बाद इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको नीचे वाले पार्ट में ना कुछ इस तरह से आपने अच्छे तरह से एडजस्ट कर देना है। ये देखें, अब देखने में ये बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन आपने इसका थोड़ा सा और थोड़ा सा करना है इसको मज़ीद अट्रैक्टिव बनाने के लिए। इसको भी पूरी वीडियो पे फिट कर देना है। जैसे इसको पकड़ के आप एंड तक लेके जाएंगे ना, तो ये भी तीसरा टेक्स्ट भी आपकी पूरी वीडियोज़ पे फिट हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पे इसको थोड़ा सा कलर दे देना है। कलर देने के लिए आपने दोनों को येलो कलर दे देना है, चूँकि ब्लैक के ऊपर येलो बहुत अच्छा लगता है। इसको भी आपने फिट कर दिया तो आपका ये क्लिप भी रेडी है। तो सिंपल आपने क्या करना है, एक दफ़ा इसको देख लेना और जहाँ पे ये फालतू पार्ट है इसको भी आपने डिलीट कर देना और डिलीट करके आपने इसको अच्छी क्वालिटी में इंपोर्ट कर लेना, सेव कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको सेव करेंगे तो ये भी आपका मतलब रेडी हो जाएगा अपलोडिंग के लिए। तो अब जब आप अपलोडिंग करने लगे तो आपने ये गलतियाँ नहीं करनी। आपने ये जो मैं ट्रिक अभी आपको बताने वाला हूँ ना, आपने इसी ट्रिक के थ्रू ही अपनी वीडियोज़ को अपलोड करना है। तो सबसे पहले तो आपने अच्छी क्वालिटी में वीडियोज़ को सेव कर लेना है। सेव करने के बाद अब अपलोडिंग करते टाइम आपने चंद सेटिंग्स करनी है जो कि अभी मैं आपको बताऊंगा, जिससे आपकी वीडियो फॉर you पे चलेगी, आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ भी आएंगे और लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आपने अपनी वीडियो को मतलब TikTok पे अपलोड कर देना है। अपलोड करते टाइम आपने क्या करना है, यहाँ पे हैशटैग लगाने हैं। अब हैशटैग आपने कम से कम पाँच से छः हैशटैग लगाने हैं जो कि ट्रेंडिंग पे हों और आपके अपने कंटेंट से रिलेटेड हों।
अब जो मूवीज़ है ये कंटेंट या ये हैशटैग हमेशा वायरल रहता है और हमेशा वायरल जाता है, तो आपने इस तरीके से मतलब आपने लगा लेना है। उसके बाद आपने उस मूवी का नाम ज़रूर लिखना है जो आप चला रहे हैं, क्योंकि लोग इसको सर्च करेंगे ना तो आपका हैशटैग हो सकता है कि वायरल जाए। चूँकि TikTok पे हैशटैग ही आप चला सकते हैं, तो इस तरीके से आपने पाँच से छः हैशटैग अच्छे अच्छे निकाल के अपने पास सेव कर लेने हैं और उसको लाइफ टाइम आप अपनी हर वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखें मैंने चार पाँच हैशटैग यहाँ पे लगा लिया है। पहली चीज़ आपने ये करनी है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे चंद इसकी सेटिंग करनी है। अब ये काम जब आप करेंगे ना तो आपकी वीडियो वायरल जाएगी। ये देखें यहाँ पे आपको सबसे पहले ऑप्शन आ रहा है everyone can view this post, तो आपने इसको एवरी वन पे रखना है, फ्रेंड या ओनली मी पे नहीं रखना। उसके बाद यहाँ पे ये सेटिंग पहले चार ऑप्शन आपने ऑन रहने देने हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे ना तो आपने ए आई जनरेटर कंटेंट इसको आपने अलाउ कर देना है, ऑन कर देना है, ठीक है। ये देखिए मैंने ऑन कर दिया। उसके बाद नीचे आपको एक और ऑप्शन आ रही है यहाँ पे अलाउ हाई क्वालिटी वीडियोस, तो आपने इसको भी ऑन कर देना है। इससे ये होगा कि आपकी जो वीडियो क्वालिटी है ना वो हाई क्वालिटी में ही अपलोड होगी। उसके बाद नीचे आपको लास्ट में एक लैंग्वेज का ऑप्शन मिल रहा है, आपकी वीडियो जिस लैंग्वेज में हो आपने वो लैंग्वेज लाजमी सेलेक्ट करनी है। इससे आपका एल्गोरिथम पिक हो जाएगा, TikTok आपकी वीडियो एल्गोरिथम में ले जाएगा। उसके बाद आपकी वीडियो के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये एक वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। अब अपलोडिंग में ये थोड़ा सा टाइम लेगी, तो मैं आपको दूसरी वीडियो भी इसी के ऊपर ही अपलोड करने का तरीका बता देता हूँ। चूँकि हमने दो वीडियोज़ अपलोड किया तो दोनों पर हमें रिजल्ट चाहिए। मैं दूसरी वीडियो को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं सिंपल क्या करूँगा, इसको नेक्स्ट करूँगा और सेम वही जो पाँच हैशटैग मैंने लगाए थे ना, सेम वन बाय वन मैं उसी को ही यूज़ करूँगा यहाँ पे। अब आपने हर वीडियोज़ या जो भी पार्ट आपने चलाने हैं आपने सेम इसी तरीके से हैशटैग लगाने हैं और सेम वही सेटिंग जो हमने पहली वीडियो में की है आपने सेम उसी तरह इसकी भी सेटिंग ऑन कर लेनी है। उसके बाद इसको अपलोड हाई क्वालिटी में करना है और लैंग्वेज इसकी इंग्लिश ही रखनी है। तो ये देखें दोनों वीडियोस हमारी अपलोडिंग होना स्टार्ट हो गई हैं। अब ये जैसी अपलोड होगी तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये अपलोड हो चुकी है, यहाँ पे आप देख लें अभी अभी जीरो जीरो व्यू है, कोई व्यू नहीं आया। तो जैसे ही मैं अपना इस अकाउंट को रिफ्रेश करूँगा ना तो आपके सामने ज़रा यहाँ पे ये देख लेना, नीचे आपको नोटिफिकेशन भी आ चुकी है, आप चेक कर लें। इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे ये देखें एक सौ बीस व्यूज़ आ चुकी है बिल्कुल दो से तीन मिनट के अंदर अंदर। अब ये क्या होगा मैं आपको नोटिफिकेशन में भी दिखा देता हूँ कि ये इसी वीडियो पे आई है और वीडियो भी मैंने अभी अपलोड किया है। कहीं ये ना कहना tariq भाई ने एडिटिंग में कोई आगे पीछे कर लिया, मैं आपको नोटिफिकेशन भी चेक करवा देता हूँ। तो इस तरीके से आपने अपनी वीडियोज़ को रिफ्रेश करके ये देखें मैं दोबारा करता हूँ ना तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। देख ले तीन मिनट पहले चार मिनट पहले लोग हमारी वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं और हमारी दूसरी वीडियो को भी लाइक आ रहे हैं। तो इस तरीके से आपने अपनी वीडियोज़ को अपलोड करना है और उसके बाद छोड़ देना है। यकीनन ये आपको पहले वीक में थोड़ी सी कम कामयाबी मिलेगी, लेकिन जैसे जैसे आप मतलब ये काम मेरा करते जाएंगे ना तो आपको ये मतलब ज़्यादा व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब एक काम आपने और करना है, आपको जो रैंडम वीडियो फॉर you पे मिलती है ना आपने उसको लाइक भी करना है, उसके ऊपर कमेंट्स भी करना है, जिससे आपकी अकाउंट की रीच बढ़ेगी और लोग भी आपको लाइक और कमेंट ज़रूर करेंगे। तो ये देखें मैं हर वीडियो को लाइक और कमेंट करता जा रहा हूँ, इसी तरीके से लोग भी मेरी वीडियोज़ पे लाइक एंड कमेंट्स ज़रूर करेंगे। तो आपने भी ये ट्रिक ज़रूर अप्लाई करनी है, लाइक और कमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप दूसरी वीडियोज़ में। तो अब बात आ गई फॉलोअर की, फॉलोअर कैसे बढ़ाने हैं। बहुत बंदे कहते हैं tariq भाई फॉलोअर नहीं बढ़ते, तो फॉलोअर के लिए आपको एक छोटी सी मैं ट्रिक दे देता हूँ, मे बी ये वर्क करे, अगर वर्क ना करे तो मतलब फिर आपने एक दूसरा मेथड ट्राई करना है जो कि मैं अगली वीडियोस में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे कोई भी नाम सर्च कर लेना जो कि वायरल जा रहा है। तो आजकल इमरान खान हमारा बॉस लीडर जो कि मतलब ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तो यहाँ पे आपने उसका नाम सर्च किया है और उसके बाद यहाँ पे आपने जो भी क्रिएटर आएंगे जैसे भी आएंगे आपने इनको फॉलो करना है। कोशिश करें कि आप ब्लू टिक वालों को फॉलो करें तो वो आपको उससे क्या होगा, उससे आपका अकाउंट की रीच जाएगी और लोग आपको उसी टाइम ही फॉलो करना स्टार्ट कर देंगे। तो इसको आपने जब आपने एक दफ़ा बीस पच्चीस लोगों को फॉलो कर लिया तो आप इनको अनफॉलो भी कर सकते हैं, ठीक है, कोई मसला नहीं है। और जैसे ही आप अनफॉलो करेंगे इससे आपके अकाउंट में कोई इशू नहीं आएगा। तो आपने इस तरीके से फॉलो कर लेना है। फॉलो करने के बाद आप वापस आना है। वापस आने के बाद फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे व्यूज़ या लाइक आना स्टार्ट हो गए हैं या लोग आपको दोबारा फॉलो बैक कर रहे हैं, तो आपने दोबारा फिर यही ट्रिक दूसरे दिन अप्लाई करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैं फिर रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देख ले थोड़ा सी व्यू और वॉचिंग बढ़ चुकी है। अब फॉर एग्जाम्पल जिनको आपने फॉलो किया हुआ है आप उसके बाद इनको अनफॉलो भी कर सकते हैं ताकि आपका अकाउंट फ्रेश रहे। तो इस तरीके से आपने फॉलोअर वाली ट्रिक को अप्लाई करना है और उसके बाद आपने एडिटिंग सेम रखनी है। सेम रखने के बाद आपने इसके ऊपर कंटिन्यूसली वर्क करना है। ये नहीं है कि एक दिन आपने वर्क किया दूसरे दिन आपने छोड़ दिया। इस तरीके से आपका अकाउंट डेड हो जाएगा, आपको काम करने में फिर मज़ा नहीं आएगा और रिजल्ट भी नहीं मिलेगा और आप कहेंगे tariq भाई ने सही वीडियो नहीं बताई। तो जो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, आपने इनको मतलब फॉलो करना होता है, इनके ऊपर अमल करना होता है। डेफिनेटली कामयाबी आपको पहले दिन नहीं मिलेगी, आपको चंद दिन लगेंगे इसके ऊपर कामयाब होने में। तो आपने थोड़ा सा पैशन के साथ काम करना है। उम्मीद करूंगा कि ये जो वीडियो मैंने आपको बताई है आपके काम आएगी और आप इसके ऊपर अमल करेंगे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।